सो हेलो बच्चा लोग, welcome back again in EduGrown. I hope आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। तो यार आज एक नया चैप्टर चालू करने जा रहे हैं class 9th के केमिस्ट्री का, जिसका नाम है structure of atom, chapter number 4 है, ठीक है। तो यार इस चैप्टर में काफी सारी नई नई चीजें आपको पढ़ने को मिलेगा। लाइक अभी तक आप जानते थे कि एटम्स हैं, एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन, Proton, न्यूट्रॉन होता है। देखा जाए अगर class 9th में अगर आप पढ़ाई के अकॉर्डिंग देखा जाए तो अभी आपको इलेक्ट्रॉन, Proton, न्यूट्रॉन के बारे में नहीं पता है उतना ज्यादा, ठीक है। बट हाँ, आप ये जानते हो जो मैटर्स होते हैं वो किससे बनते हैं, मैटर का मैटर जो है छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनते हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, एटम्स। अभी तक तो जो चैप्टर हमने पढ़ा है उसमें हम यहीं तक सीमित थे, बट इस चैप्टर पढ़ने के बाद आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि यार उस एटम जो है ना उसके भी कुछ सम पार्टिकल्स है जिन्हें हम इलेक्ट्रॉन, Proton और न्यूट्रॉन कहते हैं। तो यार क्या है इलेक्ट्रॉन, किसने, किन्होंने खोज किया था, किस तरीके से खोज किया था, Proton क्या है, Proton का चार्ज क्या है, मास क्या है, किन्होंने खोज किया था, न्यूट्रॉन क्या है, ये सब यार आज, अ, लेक्चर में अपन करने वाले हैं। चैप्टर में और भी बहुत कुछ है पढ़ने को, ठीक है। ये एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है, अभी हम देखेंगे क्या क्या चीजें अपन इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। आफ्टर that यार जनरली आज के सेशन में पहले लेक्चर में अपन यही चीज देखने वाले हैं, इलेक्ट्रॉन की खोज कैसे हुई, किसने की, Proton की खोज किस, अ, कैसे हुई, किसने की, एंड न्यूट्रॉन। ये कुछ तीन टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं और कुछ बेसिक टर्म डिस्कस करेंगे इस चैप्टर से रिलेटेड, ताकि यार आपको इसमें चैप्टर में इंटरेस्ट बने। तो लेट नहीं करते हैं, चलते कंप्यूटर स्क्रीन पे आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। बट एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। सो यार chapter 4 structure of atom, इस चैप्टर का quick revision notes, most important questions, MCQs या ncert सॉल्यूशंस वगैरह चाहिए तो हमारी वेबसाइट पे जरूर चेकआउट कीजिएगा। और भी काफी सारे उस पे कंटेंट आपके लिए हमारी वेबसाइट पे पब्लिश हो रही है स्टोर सेक्शन में, तो जरूर चेक करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दिया हूं, ठीक है। सो यार इस चैप्टर में हम शुरुआत करेंगे कुछ क्वेश्चन से, अभी हम डिस्कस करेंगे, यहीं पे आएंगे। Then इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन वगैरह हम देखेंगे। आफ्टर that atom के जो चार्ज पार्टिकल हैं वो सब देखेंगे। आफ्टर that electron, Proton और न्यूट्रॉन के बारे में डिटेल में देखने वाले हैं कि यार किन्होंने खोज किया था, कैसे खोज हुआ था, ये सब चीजें देखेंगे। After that Dalton atomic theory आपने पढ़ा था प्रीवियस चैप्टर में, तो यार डाल्टन एटॉमिक थ्योरी फेल हो गया था। ये चैप्टर के आने के बाद डाल्टन के एटॉमिक थ्योरी जो थे ना, उनके कुछ पोस्टुलेट्स को गलत प्रूफ कर दिया गया था, कुछ साइंटिस्टों ने मिलकर इस उनके, अ, कुछ पोस्टुलेट्स को गलत प्रूफ कर दिया था और वहीं से क्रांति स्टार्ट होती है, आ, कहा जाए केमिस्ट्री में, ठीक है। तो अपन उस पर भी डिस्कस करेंगे। आफ्टर that यार, आ, हम आइसोटोप और आइसोबार को थोड़ा सा प्रीवियस, आ, में जो डिस्कस किए थे वो डिस्कस करेंगे। एटॉमिक मॉडल क्या होता है हम देखेंगे, एटम को बताने के लिए कि यार एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन हो, Proton हो, इसके लिए काफी एक्सपेरिमेंट किया गया। उनमें से तीन मॉडल बहुत फेमस थे, like Thomson model of atom, Rutherford model of atom और बोर्स मॉडल ऑफ एटम। इनको डिटेल में अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले, तो ये सब चीजें आएंगी यहाँ पे। ड्रॉबैक्स वगैरह भी किन का क्या रहेगा वो देखेंगे, वैलेंसीज को देखेंगे, एटॉमिक नंबर क्या होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं वो देखेंगे, मास नंबर चेकआउट करेंगे।
आइसोटोप और आइसोबार करेंगे ये, और हमारा चैप्टर यहाँ पे खत्म हो जाएगा। बहुत छोटा चैप्टर है, ज्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें आने वाली है। तो यार चलते हैं पहले अपने स्लाइड पे और वहां से इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन और कुछ क्वेश्चंस को लेके आज के जो हमारे काम है that is Electron, Proton और न्यूट्रॉन, इसको समझने की कोशिश करते हैं। चलें। सो यार शुरुआत होता है चैप्टर थ्री में, जो आपने जहां तक खत्म किया था, चैप्टर थ्री खत्म हुआ, नाउ chapter4 स्टार्ट हो रहा है। तो चैप्टर थ्री में आपने क्या पढ़ा था, we have learned that atoms and molecules are fundamental building blocks of matter. किसी भी मैटर का हमने पांच मैटर पढ़ा था, सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेशन। हम ज्यादातर हमने सॉलिड, लिक्विड और गैस के बारे में ही पढ़ा था। तो यार ये मैटर्स हैं, ये कैसे बनते हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स से मिलकर बने एटम के छोटे-छोटे, जैसे ये पेन, ये पेन कैसे छोटे-छोटे एटम्स बिल्डिंग ब्लॉक्स बना के बने होंगे, तभी तो मैं इस एटम, इस, अ, पेन को फील कर पा रहा हूं, क्योंकि एटम सब कंबाइन होकर ये सॉलिड स्टेट बने, तभी तो मैं फील कर पा रहा हूं। तो building blocks of any particle makes a matter, ठीक है। So the existence of different kind of matter is due to different atomic, uh, constituting them. Now the questions arises. तो यार जैसे ये मोबाइल है, मैं इसको टच कर रहा हूं, ये पेन मेरे को थोड़ा सा अलग सा फील हो रहा है, ये मोबाइल को टच कर रहा हूं तो थोड़ा सा अलग फील हो रहा है, ऐसा क्यों? जाहिर सी बात है क्योंकि उसका एटम कोई और किसी और एटम से बना होगा, ये पेन किसी और एटम से मिला हो-, बना होगा। तो हर एटम की अपनी एक प्रॉपर्टी, अपनी एक फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टीज होती है। सो हर एटम एक डिफरेंट प्रॉपर्टी और, अ, शो करता है, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। तो यार ये सब क्लियर करते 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 आपके मन में कुछ क्वेश्चंस आए होंगे चैप्टर थ्री पढ़ने के बाद कि sir what make atom one element different, ऐसा क्या चीज है, है ना, ऐसा क्या एटम को क्या डिफरेंट बनाता है। लाइक ये पेन और ये मोबाइल के एट-, दोनों अलग हो रहे हैं, टच करने में फील आ रहे हैं, इन दोनों के एटम्स अलग अलग, तो ऐसा क्या चीज है जो दोनों को अलग बना रहा है, है ना। ये क्वेश्चन एक अराइज होगा आपको, इसका आंसर भी अपन इस चैप्टर में देखेंगे, लास्ट तक आपको क्लियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बनता है, आर एटम्स रियली इंडिविजिबल? आपने जो डाल्टन एटॉमिक थ्योरी, जो डाल्टन ने बोला था कि atoms are indivisible particle, is it really possible? आज के इस सेशन, सेशन के लास्ट में आते आते आपको पता चल जाएगा एटम इंडिविजुअल नहीं है, एटम भी कुछ छोटे छोटे सब पार्टिकल से मिलकर बना हुआ है जिन्हें हम Electron, Proton और न्यूट्रॉन कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ दो क्वेश्चन है जो आपके माइंड में चैप्टर थ्री पढ़ने के बाद अराइज होना ही होना चाहिए। नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं, मैंने अराइज करा दिया, ठीक है। अब अपन चलते हैं इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन पार्ट पे। सो यार इंट्रोडक्शन में ये बताइए मुझे, जॉन डाल्टन चैप्टर थ्री में डाल्टन एटॉमिक थ्योरी आपने पढ़ा था। सो जॉन डाल्टन जो थे considered atom to be an indivisible entity. Atom को उन्होंने एक इंडिविजुअल एंटिटी का नाम दिया था, कहा था, क्योंकि वही है उस टाइम पे उन, जितनी टेक्नोलॉजी थी उसके हिसाब से उन्होंने खोज किया था, तो उनको लगा था कि यार एटम इंडिविजुअल है, इससे छोटा कुछ होता ही नहीं है। बट आगे चल के but, uh, his concept has to be discarded at the end of nineteenth century. तो नाइनटीन्थ सेंचुरी के लास्ट तक ये चीज टेक्नोलॉजी आ गए थे, साइंटिस्ट और स्मार्ट आ गए थे, तो उन्होंने प्रूव कर दिया कि नहीं यार एटम जो है वो इंडिविजुअल पार्टिकल नहीं है, कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल्स भी हैं, ठीक है। एटम के अंदर कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल्स भी हैं जिन्हें हम Electron, Proton और न्यूट्रॉन कहते हैं, वही चीजें हम यहाँ पे देखेंगे, इलेक्ट्रॉन, Proton और ये चार्जेस बताते हैं किस एटम का क्या चार्ज है, ठीक है। हर एटम में इलेक्ट्रॉन भी रहता है, सॉरी यस, हर एटम में आपको Proton भी दिखेगा यानी पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, न्यूट्रॉन भी दिखेगा यानी कोई चार्ज पार्टिकल नहीं, और इलेक्ट्रॉन यानी नेगेटिव चार्ज पार्टिकल। हर एटम में ये तीन जो आपको हैं सब एटॉमिक पार्टिकल, ये दिखेंगे ही दिखेंगे, इसके बिना कोई एटम एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। तीनों के तीनों रहना अनिवार्य है। I hope इस चैप्टर का थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन पार्ट आपको क्लियर हो गया होगा। ना अपन मूव ऑन करेंगे। Atom are basic building block of matter, ये भी चीज डाल्टन नहीं कहा था और उनके जो साइंटिस्ट वगैरह थे, को पार्टनर्स वगैरह, उनके द्वारा कहा गया था। जो भी मैटर से वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बने हैं, यानी एटम से मिलकर बने हैं। Different kind of matter exist करता है इसलिए क्योंकि डिफरेंट काइंड ऑफ एटम भी प्रेजेंट है, है ना। रबर का टच अलग है, इलोंगेट हो जाता है, वहीं इसको इलोंगेट करेंगे तो पता चला हाथ में ही आ जाए, है ना। तो ये सबकी अलग अलग प्रॉपर्टी है, रबर की प्रॉपर्टी अलग है, इस सॉलिड पेन की प्रॉपर्टी अलग है। ऐसा इसलिए डिफरेंट प्रॉपर्टी है, different object have different properties because atom also are exist in different natures, ठीक है। चलो now charge particle of matter, matter के चार्ज पार्टिकल के बारे में जरा देखते हैं। तो यार एक एक्सपेरिमेंट हुआ, मतलब ऐसे ही गलती से या फिर जो भी किया गया कि एक रबर प्लास्टिक को लो और अपने हेयर में कस के इस तरीके से रब करो, उसके बाद आप किसी टाइनी छोटे छोटे पेपर्स के पास ले जाओगे तो वो पेपर्स अट्रैक्ट करेंगे। तो यार अचानक से ये साइंटिस्ट लोग को दिखा, ये बोले कि ये क्या हो रहा है यार, ये क्या, ये चार्ज कैसे आ गया, इस बॉडी में चार्ज कहां से आ गया, मतलब रब करने से चार्ज कैसे आ गया। तो अब हमने रब किया यानी हमारे हेयर से कुछ चार्ज इसमें ट्रांसफर हुआ, जिसकी वजह से ये बॉडी चार्ज हो गई और कुछ दूसरे चार्ज पार्टिकल्स को अट्रैक्ट कर रही है। तो इससे ये समझ में आया कि यार इस एटम के अंदर कुछ चार्ज पार्टिकल्स भी हैं, यहां पे ये क्लियर हो गया था। अब वो चार्ज पार्टिकल क्या है, वो प्लस है कि माइनस है कि इलेक्ट्रॉन है कि Proton है कि न्यूट्रॉन है, ये अभी तक पता नहीं था। बस एक अंदाजा हो गया था कि यार एटम के अंदर कुछ चार्ज पार्टिकल्स भी हैं, क्लियर हो गया था कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल भी हैं। नाउ ये चीज बढ़ता है आगे एक्सपेरिमेंट। तो आगे चल के Proton डिस्कवर किया गया था एर्नेस्ट रदरफोर्ड के द्वारा गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट की हेल्प से, यानी पॉजिटिव चार्ज की खोज की गई थी इलेक्ट्रॉन के अंदर, फिर सॉरी एटम के अंदर। आगे चल के इलेक्ट्रॉन की खोज की गई जे जे थॉम्सन के द्वारा कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट की, आ, के थ्रू, एंड then आगे चल के न्यूट्रॉन की खोज की गई थी जेम्स चैडविक की, आ, के थ्रू। तो ये एमसीक्यू में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो यार इनके नाम अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। सो यार शुरुआत करने वाले हैं इलेक्ट्रॉन से, डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो देखा जाए तो इलेक्ट्रॉन का जो डिस्कवर हुआ था बाय जे जे थॉम्सन द्वारा खोजा गया था। इलेक्ट्रॉन यानी नेगेटिव चार्ज पार्टिकल, इस तरीके से लिखा जाता है, ई ऊपर minus, negative charge particle electrons atom के अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। जे जे थॉम्सन द्वारा इस चीज को ढूंढा गया था कैथोड रे एक्सपेरिमेंट से, कैथोड रे एक्सपेरिमेंट की हेल्प से। क्या होता है, किस तरीके से किया गया था, वैसे इसके बारे में डिटेल में इलेवन ट्वेल्थ में आप पढ़ोगे, बट एक छोटा सा आपकी जो जिज्ञासा है ना उसको कंट्रोल करने के लिए छोटी सी चीजें मैं बता दूंगा। साइड में ये एक्सपेरिमेंट्स दिख रहे हैं, यही कुछ एक्सपेरिमेंट्स था जो मैं आपको बताने वाला हूं।
ना Thomson explain presence of electron by the cathode. तो कैथोड रे एक्सपेरिमेंट के बाद जे जे थॉम्सन को पता चला कि यार ये जो एटम है ना उसके अंदर जो सब एक सब पार्टिकल है जिसका नाम इलेक्ट्रॉन है, जो कि नेगेटिव चार्ज है। ये बताऊंगा किस तरीके से पता चला, नाम तो चलो कुछ भी दे दिया उन्होंने, बट चार्ज कैसे पता चला ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको इस एक्सपेरिमेंट में बताऊंगा किस तरीके से उनको चार्ज पता चला कि वो नेगेटिव ही है, है ना। नाउ जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है पहले देख लो, तो इलेक्ट्रॉन की चार्ज की बात करें तो माइनस है ना, चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो माइनस क्योंकि नेगेटिव चार्ज है तो 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb, coulomb charge का यूनिट होता है। तो ये हो जाता है इलेक्ट्रॉन का चार्ज। बच्चा लोग बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज ये होता है। इसको रट लो, याद कर लो, जहन में बसा लो, दिल में डाल लो, घोल के पी लो, जो करना है भैया ये कभी नहीं दिमाग से निकलना चाहिए, ठीक है। दूसरा है इलेक्ट्रॉन का मास, तो 9.1, ठीक है, 9.1 point one into ten power minus thirty one K G के फॉर्म में, याद रखो तो सही है। ये है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये कुछ चीजें हैं यार जो आपको याद होना चाहिए, रियली बता रहे हैं, याद होना चाहिए, एमसीक्यू में सीधे क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो चलो यार ये तो क्लियर हो गया। अब जरा हम देखते हैं ये कैथोड रे एक्सपेरिमेंट किया कैसे गया था, इसे थोड़ा सा नजर डालते हैं, ठीक है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, ऊपर ऊपर देखेंगे, क्लियर। सो गाइज आप देख सकते हो यहाँ पे हुआ क्या, हम कैथोड पहले तो ये बताओ, जैसे बैटरी का टर्मिनल है ना, बैट, ये बैटरी तो ये एक तरफ होता है कैथोड, एक तरफ लगा रहता है बैटरी में एनोड, एनोड यानी पॉजिटिव टर्मिनल, कैथोड यानी नेगेटिव, है ना। ना यार अब देखो ये कैथोड क्या है, नेगेटिव टर्मिनल है ना, तो इसके अंदर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स है वो सारे, मतलब जो भी चार्ज हैं वो नेगेटिव चार्ज हैं। अब अगर ये नेगेटिव चार्ज की रेज कहीं जा रही हो, मान लो ये नेगेटिव चार्ज, ये कैथोड को मैंने रेज के फॉर्म में कन्वर्ट करके इस चार्ज को मैंने इधर एक लाइन से पाथ पे भेज रहा हूं। अब इसके आसपास अगर मैं कोई पॉजिटिव बॉडी लाऊंगा तो जाहिर सी क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा, है ना, और ये जो लाइन है उस ऊपर की तरफ इस तरीके से फिर जाने लगेगी। तो यही से पता चलता है हमको कि यार ये जो हमारा चार्ज है ना ये नेगेटिव है, क्योंकि ये प्लस की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। अगर आप इस एक्सपेरिमेंट को देखोगे तो ये देखो यहां से ये प्लस से ये एक टर्मिनल, ये प्लस टर्मिनल है, और ये देखो यहां से ये आ रहा है नेगेटिव टर्मिनल, है ना। और ये देखो ये कैथोड रे, ये कैथोड बॉक्स है, कन्वर्टर है, तो इसको जैसे ये, ये प्रेस करोगे, देखना इसको, जैसे मैंने ये प्रेस किया ये रेज निकली और फिर ये ऊपर की तरफ जाने लगी, है ना। यहाँ पे कोटिंग है, फ्लोरेसेंट की कोटिंग है। फ्लोरेसेंट क्या होता है यार, अपने जो सीएफएल्स होते हैं ना, सीएफएल के अंदर जो व्हाइट व्हाइट पाउडर टाइप का आपको लगता है, कभी सीएफएल को बल्ब को तोड़ोगे तो देखोगे जो ग्लास है ना उसके ऊपर व्हाइट कलर की एक कोटिंग है, वो फ्लोरेसेंट कहते हैं उसको। क्या होता है कि सीफल के अंदर मरकरी वेपर और वो सब चीजें रहती है, जब इलेक्ट्रिसिटी पास होता है तो इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, टकराते हैं, फ्लोरेसेंस से एक्साइट करते हैं, एनर्जी बढ़ती है तो टकराते हैं, तो फ्लोरेसेंट से जब वो टकराते हैं तो फ्लोरेसेंट चमकने लगता है, है और वो सीफल ग्लो करने लगता है। उसी तरीके से यहाँ पे हम फ्लोरेसेंट की कोटिंग करके रखते हैं। तो जब जैसे हमने कैथोड रे को चालू किया, कैथोड रे यहाँ पे फ्लैश हो रहा होगा, फिर जैसे ही हमने इसको चालू किया तो ये, ये जो हमारा रेस आ रहा था, ये जो रेस आ रहा था, ये ऊपर की तरफ इस तरीके से देखो डाइवर्ट होने लगा, है ना। तो इससे क्या समझ में आया कि ये जो हमारा चार्ज है वो नेगेटिव है, तभी ये प्लस की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, नहीं तो नेगेटिव की तरफ होना होता नहीं हो रहा है। तो यहां से इस, इसी को बोलते हैं कैथोड रे एक्सपेरिमेंट। आप इस फिगर को देखो ध्यान से, देखो ये रेज निकल रहा है, ये देखो ये रेज किस तरीके से अप डाउन हो रहा है, देख रहे हो, ये फिगर को देखो, है ना। तो यही था इलेक्ट्रॉन खोजने का प्रोसेस, इलेक्ट्रॉन को डिस्कवर करने का process, that is cathode ray experiment. J J Thomson द्वारा ये एक्सपेरिमेंट किया गया था। और आ, आगे चल के, है ना, आगे चल के ई मिलियन, रॉबर्ट ई मिलियन वगैरह थे, तो ये चार्ज, जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसका चार्ज कितना है, उसका मास कितना है, ये सब आगे चल के पता चला। फिलहाल तो यार इन्होंने बस खोज की थी इलेक्ट्रॉन्स की, ठीक है। नाउ यार नेक्स्ट चलते हैं डिस्कवर ऑफ Proton. Proton के डिस्कवर के बारे में बात करते हैं। तो देख लो, एनोड रे और कैनाल रे एक्सपेरिमेंट किया गया था, ई गोल्डस्टाइन के द्वारा किया गया था Proton को डिस्कवर करने के लिए। इसमें क्या करते हैं, जैसे हमने उस टाइम पे कैथोड रे को छोड़ा था, नेगेटिव चार्ज वाले रे को, इस बार हम एनोड रे को छोड़ेंगे, पॉजिटिव चार्ज वाले को। अगर वो पॉजिटिव चार्ज वाला रे है ना, अगर नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट, क्योंकि पॉजिटिव रे निकल रहा है, पॉजिटिव चार्ज की रे निकल रही है, तो पॉजिटिव चार्ज की तरफ तो डिफ्लेक्ट होगी नहीं, वो किधर डिफ्लेक्ट होगी, नेगेटिव चार्ज की तरफ, है ना। तो समझ में आ जाएगा कि यार ये एनोड रे, हम पॉजिटिव चार्ज रे भेज रहे हैं तो वो नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, है ना। तो ये तो इसके अंदर कुछ ऐसे पार्टिकल्स है जो पॉजिटिव पार्टिकल हैं, इसीलिए वो नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। तो इसके लिए एक और कैथोड रे एक्सपेरिमेंट कैसे किया गया था, हाइड्रोजन के पार्टिकल्स को डाल दिया गया एक ग्लास ट्यूब में, देखो इस तरीके हाइड्रोजन के, और फिर कैथोड से यहां से देखो ये कैथोड से एक इलेक्ट्रॉन जब चालू करेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स निकलने और फ्लो के इस हाइड्रोजन के इससे टकराएं तो हाइड्रोजन से एक पॉजिटिव चार्ज निकला। देखो ये देखो ये टकराया, ये देखो पॉजिटिव चार्ज आयन निकला, और यहां से जाके ये फ्लोरेसेंट से यहां पे जाके टकराएगा फ्लोरेसेंट पार्ट पे, है ना। ये पॉजिटिव आयन देखो ये निकला और ये फ्लोरेसेंट यहां कोटिंग पे टकराएगा तो इस तरीके से ये फ्लैश करेगा, ठीक है। तो ये एनोड के इस तरह तरफ से गया है तो ये क्लियर हो जाता है। ये कुछ एक्सपेरिमेंट थे। अब Proton की बात करें तो पॉजिटिव चार्ज होता है भाई, Proton जो होता है वो पॉजिटिव चार्ज सब एटॉमिक पार्टिकल है, और इसका जो चार्ज है वो होता है 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb plus में, है ना, क्योंकि पॉजिटिव है। मास कितना होता है, जो इलेक्ट्रॉन का मास था ना उसमें 1840 इंटू कर दो तो इतना ज्यादा मास होता है Proton का, ठीक है, आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। नाउ नेक्स्ट है यार न्यूट्रॉन की डिस्कवरी। तो जे चैडविक के द्वारा इस चीज की डिस्कवर किया गया था। अब क्या कहते हैं ये जरा देखो। तो जे चैडविक ने बॉम्बार्ड कराया लाइटर एलिमेंट लाइक लिथियम और बोरोन जैसे लाइटर जो एलिमेंट्स हैं उनको बॉम्बार्डिंग कराया विथ अल्फा पार्टिकल के साथ एंड ऑब्जर्व किया इमिशन ऑफ एक नया पार्टिकल इमिशन इमिस कर रहा है जिसका कोई चार्ज ही नहीं है, जीरो चार्ज, लेकिन चार्ज तो नहीं है लेकिन उसके पास मास है। और अकॉर्डिंग टू फिजिक्स देखा जाए तो दुनिया में यूनिवर्स में न्यूटन के द्वारा, अ, बताया गया था साफ साफ, यूनिवर्स में जितनी भी चीजें हैं, चाहे वो सब पार्टिकल हो चाहे सब सब पार्टिकल हो, है ना, चाहे जो भी हो, गॉड पार्टिकल हो, सबका मास निश्चित है, मास होगा ही होगा, भले चार्ज हो ना हो, बट मास एग्जिस्ट करेगा तभी वो मूवमेंट करेगा, ठीक है। So this particle are called, ऐसे ही पार्टिकल को न्यूट्रॉन कहा गया, neutron particle of the atom, और neutron are present in protonium isotope of hydrogen atom, है ना, इसमें पाया गया था ज्यादातर शुरू में। Since mass of electron are negligible as compare to that proton और neutron, hence sum of masses of proton and neutron in an atom will compose its atomic mass. तो यार देखा जाए इलेक्ट्रॉन का मास और प्रोटॉन के मास के कंपेयर में न्यूट्रॉन का मास बहुत ज्यादा, बहुत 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 ज्यादा कम था। इसलिए अब हमने बोला कि एटम जो है ना, एटम में न्यूक्लियस होता है, बीच, बीच में जो न्यूक्लियस है ना उसके अंदर क्या होता है, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहता है और आसपास रिवॉल्व करते हैं इलेक्ट्रॉन। तो अगर हम जैसे हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है भाई, वन। तो कैसे डिसाइड हुआ, तो हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन कैसे डिसाइड हुआ कि इसके अंदर एटॉमिक मास दैट इज जो भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन को ऐड सम अप करने पे हमारा एटॉमिक मास निकलता है, ठीक है, atomic mass of any element. Okay, तो इस तरीके से किया गया था। अच्छा, या सॉरी, हाइड्रोजन में तो एब्सेंट रहता है, न्यूट्रॉन आर एब्सेंट, सॉरी मैंने गलत बोला था, neutron are absent in protonium isotope of hydrogen. Hydrogen के काफी सारे आइसोटोप है like, uh, one H one, one H two, one H three. तो प्रोटोनियम आयन जो, जो है फर्स्ट वाला, इसके अंदर न्यूट्रॉन रहता ही नहीं है, ऐसा माना गया था, चेक किया गया था। तो ये बॉम्बार्डिंग कैसे हुआ था, अल्फा रेस को निकाला गया था, है ना, देखोगे तो अल्फा रेस को उस तरीके से निकाला एक बैरियम के पट्टी पे, तो वहां से जो ये, ये निकले, है ना, तो ये इनका कहीं मूवमेंट ना प्लस की तरफ गया ना माइनस की तरफ गया, सीधे चला गया, है ना, तो इसका तो कोई चार्ज ही नहीं है, तभी तो अट्रैक्ट नहीं हुआ प्लस और माइनस की तरफ, क्लियर है। तो यहां से न्यूट्रॉन की खोज हुई थी जे चैडविक के द्वारा, ठीक है। नाउ अगर आप इसके मास वगैरह का देखोगे तो देख सकते हो इलेक्ट्रॉन कहां प्रेजेंट होता है, आउटसाइड न्यूक्लियस। ये है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के आउटसाइड देखो माइनस चार्ज, ये इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे होंगे। चार्ज क्या होता है, minus one point six into ten power minus nineteen coulomb. Unit charge negative है तो minus one. Mass, atomic mass unit के फॉर्म में इलेक्ट्रॉन का मास होता है zero point zero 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 five five और ग्राम के अकॉर्डिंग दिस और केजी के अकॉर्डिंग nine point one into ten power minus thirty one KG, ठीक है।
हाँ, Proton की बात करें तो न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है, ये न्यूक्लियस के अंदर Proton प्लस चार्ज दिख रहा है, प्रेजेंट होता है, चार्ज इतनी होती है, यूनिट चार्ज इज प्लस वन, AMU के टर्म में इसका मास दिस एंड ग्राम के टर्म में इसका मास दिस, और केजी के टर्म में आप देख लो वन सिक्स सेवन टू पॉइंट इतना कुछ करके आएगा। न्यूट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर ये भी पाया जाता है, है ना, ये भी न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है, कोई चार्ज नहीं होता इसका। इसका जो मास है एएमयू के टर्म में one point zero zero eight six six के आसपास और ग्राम में लाइक दिस, ठीक है। तो आई होप यार ये सब चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। सो यार आई होप आपको आज का लेक्चर चीजें समझ में आ गई होंगी। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हमने डिस्कस किया, एमसीक्यू से काफी सारे क्वेश्चन वाले आने वाली चीजें हमने पहले लेक्चर में डिस्कस कर लिया। आने वाले लेक्चर्स में हम डाल्टन के फेलियर्स के बारे में पढ़ेंगे, फिर एटॉमिक मास, ये सब आगे आने वाली जो भी चीजें मैंने बताया वो सब चीजें वन बाई वन लेक्चर में कवर करते जाएंगे। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.